नमस्कार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। गिरिडीह में देर रात मुठभेड़, पुलिस और संदिग्ध बदमाशों के बीच फायरिंग में दो जख्मी, धनबाद रेफर। झारखंड के गिरिडीह जिले में शुक्रवार देर रात पुलिस और आपराधिक घटना को अंजाम देने की मंशा से एक कार से जा रहे संदिग्ध अपराधियों के बीच मुठभेड़ होने की सूचना सामने आई है। इसमें एक अपराधी और कार चालक के घायल होने की भी सूचना है। घायलों को इलाज के लिए धनबाद रेफर किया गया है। झारखंड के बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए पहले राउंड की काउंसलिंग शुरू, जाने कब तक ले सकते हैं दाखिला। झारखंड में बीएड कॉलेज में नामांकन को लेकर प्रथम राउंड की काउंसलिंग की तारीख जारी कर दी गई है। संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार आज यानी शनिवार से ही ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और चॉइस देने की अंतिम तिथि 14 जुलाई निर्धारित की गई है, जबकि किसी भी प्रकार के संशोधन की तारीख 15 और 16 जुलाई है। 20 से 27 जुलाई तक अभ्यर्थियों को औपबंधिक सीट आवंटन पर निर्गत किया जाएगा, जबकि 21 से 27 जुलाई तक अनुशंसित अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा और संबंधित संस्थानों में नामांकन लिया जाएगा। शिक्षक कर्मी के दो हज़ार उन्यासी पदों का सृजन। झारखंड के एक सौ नवासी उत्क्रमित माध्यमिक विद्यालयों में दो हज़ार उन्यासी स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों व कर्मियों के पदों का सृजन किया गया है। हर स्कूल में शिक्षकों व कर्मियों के ग्यारह ग्यारह पद सृजित किए गए हैं। इन स्कूलों में पहली बार कंप्यूटर के शिक्षकों के पद भी सृजित किए गए हैं। एक उत्क्रमित माध्यमिक विद्यालय में एक प्रधानाध्यापक, आठ सहायक शिक्षक और एक एक लिपिक व आदेशपाल के पद का सृजन किया गया है। झारखंड में बारिश से खुशनुमा हुआ मौसम, आज बरसात का येलो अलर्ट, वज्रपात के भी आसार। झारखंड के कुछ इलाकों के लिए भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने येलो अलर्ट जारी करते हुए कहा कि मेघगर्जन, वज्रपात के साथ शनिवार को बारिश हो सकती है। वहीं 11 जुलाई को झारखंड के उत्तर पूर्वी भाग में भारी बारिश होगी। इन इलाकों में देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज शामिल है। इधर दोपहर बाद से कई जिलों में बादल छाए हुए हैं, जबकि कई जिलों में बारिश दर्ज की गई है। शाम तक कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। वहीं दूसरी ओर पिछले 24 घंटों में राज्य में लगभग सभी स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हुई है। राज्य में मानसून की गतिविधि सामान्य रही। सबसे अधिक वर्षा 50 मिलीमीटर बिसुनपुर गुमला में दर्ज की गई है। सबसे अधिक उच्चतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस डाल्टनगंज में दर्ज किया गया है। वहीं सबसे कम न्यूनतम तापमान 22.8 डिग्री सेल्सियस रांची में दर्ज की गई है। पिछले कुछ दिनों से संताल परगना और कोयलांचल के जिलों में बहुत कम वर्षा हुई है। कभी-कभार हल्की बारिश ही देखने को मिली है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
बैजनाथ धाम के आसपास बड़े वाहनों के परिचालन पर कंप्लीट बैन, नो एंट्री में घुसने वाले 40 ट्रक जब्त, छब्बीस हजार का फाइन। श्रावणी मेला के सफल संचालन को लेकर देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री व एसपी सुभाष चंद्र जाट ने सूचना भवन सभागार में सभी वरीय अधिकारी, मेला क्षेत्र में प्रतिनियुक्त दंडाधिकारी व पुलिस बल के अधिकारियों को सामूहिक ब्रीफिंग की है। डीसी ने कहा कि सभी को आपसी समन्वय व सहयोग से संपूर्ण मेला क्षेत्र में कार्य करने का निर्देश दिया गया है। श्रद्धालुओं को सुलभ व सुरक्षित जलार्पण कराना जिला प्रशासन की पहली प्राथमिकता है। सबसे महत्वपूर्ण है भीड़ को नियंत्रित करना। भीड़ प्रबंधन पर हमें विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। बता दें कि श्रावणी मेला को लेकर सुबह सात बजे से रात साढ़े दस बजे तक मेला क्षेत्र सहित देवघर शहर में भारी वाहन, ट्रक, हाईवा आदि के परिचालन पर रोक है। इसके बावजूद कोरियासा के रास्ते कुंडा इलाके में मालवाहक ट्रकों का प्रवेश हो रहा था। इसकी सूचना मिलते ही यातायात प्रभारी आतिश कुमार अपनी टीम के साथ कोरियासा पुल के पास पहुंचे और चेकिंग शुरू की। इस दौरान 40 ट्रकों को जब्त कर दिन भर हथगढ़ अस्थायी स्टैंड में रखा गया। फिर सभी ट्रकों से फाइन वसूल कर साढ़े दस बजे छोड़ दिया गया। एसआई आतिश ने बताया कि जब ट्रकों से नो एंट्री में प्रवेश करने के लिए हर एक ट्रकों से साढ़े छः सौ रुपये करके कुल छब्बीस हज़ार रुपये का फाइन लिया गया है। अभियान के दौरान एएसआई निर्भय कुमार सिंह सहित पुलिसकर्मी विकेश कुमार व अन्य मौके पर मौजूद थे। पलामू पुलिस ने नक्सली कमांडर संतोष भुइयां को किया गिरफ्तार। पलामू में पुलिस ने प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीपीसी के कमांडर संतोष भुइयां को मनातू थाना क्षेत्र के नागर गांव से गिरफ्तार किया है। पिछले दिनों चतरा में हुए मुठभेड़ में पुलिस के चंगुल से बचकर भाग गया था। मुठभेड़ की घटना के बाद से ही चतरा व पलामू पुलिस तालमेल बैठाकर काम कर रही थी। इसी से नक्सली कमांडर को गिरफ्तार किया जा सका है। फिलहाल पुलिस नक्सली कमांडर से पूछताछ कर रही है। तेरहवीं जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में टीम झारखंड ने रजत पदक पर किया कब्जा। तेरहवीं जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में झारखंड की टीम ने रजत पदक हासिल किया है। टीम ने लगातार तीसरी बार रजत पदक पर कब्जा किया है। फाइनल मैच में हॉकी झारखंड टीम ने हॉकी मध्य प्रदेश से एक जीरो से हार गई। वहीं पिछले लगातार दो बार की चैंपियन रही हरियाणा को कांस्य पदक से ही संतोष करना पड़ा। झारखंड टीम के रजत पदक जीतने पर टीम के सभी सदस्यों को हॉकी इंडिया के महासचिव सह हॉकी झारखंड के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह, खेल निर्देशक सरोजनी लकड़ा, विजय शंकर सिंह, मनोज कोनबेगी, अश्रिता लकड़ा, रजनीश कुमार सहित हॉकी झारखंड और खेल विभाग के समस्त पदाधिकारियों ने शुभकामनाएं दी हैं। एक दिन अनुपस्थित रहने पर बच्चे के शिक्षक ने की बेरहमी से पिटाई, बीईईओ ने कहा होगी कार्रवाई। प्रखंड की दक्षिणी पंचायत में एक निजी विद्यालय के शिक्षक का अमानवीय चेहरा सामने आया है। यहाँ शिक्षक ने प्री नर्सरी के छात्र की सिर्फ इसलिए जमकर पिटाई कर दी क्योंकि बच्चा एक दिन विद्यालय में अनुपस्थित हो गया था। मामला मरकच्चो मध्य पंचायत के रोशनबागी में संचालित ज्ञान निकेतन पब्लिक स्कूल का है। घटना शुक्रवार सुबह की है। जानकारी के अनुसार पाँच वर्षीय मोहम्मद टाइगर उक्त विद्यालय में प्री नर्सरी का छात्र है।
पश्चिमी सिंहभूम में बस और बाइक के बीच हुई जोरदार टक्कर, पारा शिक्षक की मौत। चक्रधरपुर सोनुआ मुख्य मार्ग पर कब्रिस्तान के पास यात्री बस की टक्कर में गंभीर रूप से घायल एक पारा शिक्षक की मौत हो गई है। मृत शिक्षक सुरेंद्र जामुदा चक्रधरपुर थाना क्षेत्र के सिरकापी गांव के रहने वाले थे। स्वर्गीय जामुदा प्राथमिक विद्यालय सिरकापी में पारा शिक्षक के पद पर पदस्थापित थे। जानकारी के अनुसार स्वर्गीय जामुदा शुक्रवार को स्कूली छुट्टी होने के बाद वे विद्यालय का रिपोर्ट जमा करने के लिए बाइक से करीब तीन बजे बीआरसी चक्रधरपुर जा रहे थे। उसी दौरान रास्ते में चक्रधरपुर से सोनुआ की ओर तेज रफ्तार से जा रही एक बस ने उन्हें टक्कर मार दिया, जिसमें शिक्षक गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्हें आनन फानन में इलाज के लिए अनुमंडल अस्पताल चक्रधरपुर में भर्ती कराया गया। शिक्षक की हालत चिंताजनक देखकर उन्हें अस्पताल के डॉक्टर द्वारा सदर अस्पताल चाईबासा रेफर कर दिया गया, जहां इलाज के दौरान सदर अस्पताल में रात करीब 8:45 पर उनकी मौत हो गई है। मौत होने पर पारा शिक्षक के परिजन व रिश्तेदारों में शोक की लहर दौड़ गई। सदर थाना पुलिस ने शनिवार को शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया है। झारखंड के पंद्रह जिलों में पहुंचा डेंगू, अब तक मिले साठ मरीज, रांची में दोगुना से ज्यादा हुए मामले। बारिश शुरू होने के साथ ही गर्मी से तो राहत मिल गई है, लेकिन मच्छरों का डंक खतरनाक होने लगा है। मच्छर जनित रोगों से बचाव के कार्य अभी पूरी तरह शुरू भी नहीं हुए हैं, लेकिन मच्छरों ने आतंक मचाना शुरू कर दिया है। इस वर्ष जनवरी से जून तक राज्य में डेंगू के अंठावन मरीज मिल चुके हैं, जबकि विगत दिनों में जमशेदपुर में और मरीज मिले हैं। यानी राज्य में इस साल अब तक डेंगू के साठ मरीज मिल चुके हैं। जनवरी से जून तक मिले कुल अंठावन मरीज में सर्वाधिक अट्ठारह मरीज पूर्वी सिंहभूम में ही मिले हैं। वहीं रांची में तेरह मरीज मिल चुके हैं। डेंगू के प्रसार की गंभीरता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि बीते साल बारिश खत्म होने तक यानी जनवरी से अक्टूबर तक के दस महीने में राज्य के बारह जिलों में महज सैंतालीस मरीज मिले थे, जबकि इस साल बारिश अभी शुरू ही हुई है, लेकिन जनवरी से जून तक के महज छः माह में राज्य के पंद्रह जिलों तक डेंगू का प्रसार हो चुका है। कुल अंठावन मरीज मिल चुके हैं। रेलवे बोर्ड को भेजा जाएगा प्रस्ताव, रांची से सतलज ट्रेन चलाने की तैयारी, सीधे वाराणसी अयोध्या जा सकेंगे। आने वाले कुछ दिनों में रांची के लोगों को भी रांची से सीधे वाराणसी, अयोध्या, ऋषिकेश, हरिद्वार तक का सफर कर पाएंगे। धनबाद से चलने वाली सतलज एक्सप्रेस ट्रेन को रांची होते हुए चलाने पर पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर के जीएम अनुपम शर्मा ने सहमति जताई है। रांची सांसद संजय सेठ के प्रस्ताव पर पहल करने का उन्होंने आश्वासन दिया है। ट्रैफिक व्यवस्था में दो बड़े बदलाव, मेकान से देवेंद्र मांझी चौक तक वाहनों की एंट्री बंद, सुजाता चौक से आ रही गाड़ियों का बदलेगा रूट। शहर की ट्रैफिक व्यवस्था में दो बड़े बदलाव फिर से होने जा रहे हैं। इससे जाम की समस्या एक बार फिर बढ़ने वाली है। बहु बाजार से बिशप स्कूल तक अप्रोच रोड निर्माण, पाइपलाइन और बिजली पोल शिफ्टिंग को लेकर जहां रविवार से बिरसा चौक, सुजाता चौक, स्टेशन रोड की ओर से आने वाले वाहन बहु बाजार से डाइवर्ट हो जाएंगे। डाइवर्ट रूट से वाहन अगले पंद्रह दिनों तक संत पॉल्स कॉलेज के पास से बसरटोली के रास्ते कांटा टोली की ओर जा सकेंगे। वहीं सिरम टोली से मेकॉन चौक के बीच हो रहे फ्लाईओवर निर्माण कार्य को लेकर शनिवार से मेकॉन चौक से देवेंद्र मांझी की ओर वाहनों की एंट्री बंद कर दी गई है। यह व्यवस्था चार सितंबर तक लागू रहेगी। प्रोजेक्ट मैनेजर मारुति श्रीवास्तव के आग्रह पर ट्रैफिक एसपी हारिस बिन जमा ने उक्त मार्ग पर बदलाव किया है। दंपत्ति के आपसी नोकझोंक ने लिया विवाद का रूप, पति की गई जान। सिमडेगा जिले के कोलेबिरा थाना क्षेत्र अंतर्गत टूटी केल के गंजू टोली में बीती रात पति पत्नी के आपसी नोकझोंक में पति की जान चली गई। आरोप है कि पत्नी ने टांगी से हमला कर पति को मौत के घाट उतार दिया है। जानकारी के अनुसार गांव का चंद्रिका सिंह और रामायण देवी के बीच किसी बात को लेकर नोकझोंक शुरू हुआ था, जो धीरे धीरे विवाद में बदल गया। नोकझोंक में चंद्रिका सिंह ने अपनी पत्नी रामायण देवी को थप्पड़ मार दिया, जिसके बाद रामायण देवी ने अपने पति के ऊपर सिर के पिछले हिस्से पर टांगी से प्रहार कर दिया, जिससे चंद्रिका सिंह की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। जमशेदपुर के बस मालिकों में डर का माहौल, प्रशासन से कर रहे सुरक्षा की मांग। राजधानी रांची के खदगड़ा बस स्टैंड में कुछ दिन पहले आग लगी थी, जिसमें आठ से नौ बस जलकर राख हो गई थी। इस घटना में बस मालिकों का करोड़ों का नुकसान हुआ था। घटना के बाद से लौहनगरी जमशेदपुर शहर के मानगो बस स्टैंड के कर्मचारियों, बस मालिकों में डर का माहौल बना हुआ है। हालांकि रांची की घटना के बाद जमशेदपुर बस एसोसिएशन द्वारा खुद पूरे स्टैंड में चप्पे चप्पे पर कैमरे लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा आग बुझाने के उपकरण भी लगाए जा रहे हैं, जिससे आग की घटना होती है तो उससे निपटा जा सके। पूरे मानगो बस स्टैंड में सीसीटीवी कैमरे से निगरानी रखी जा रही है। अगर कोई व्यक्ति बस से छेड़छाड़ करे तो उस पर भी कार्रवाई की जा सकती है। जमशेदपुर के मानगो में रंगदारी वसूली को लेकर तीन राउंड फायरिंग, तीन खोखा बरामद। जमशेदपुर के मानगो में शुक्रवार की सुबह मछली विक्रेताओं से रंगदारी वसूलने को लेकर बाइक सवार तीन युवकों ने सरेआम तीन राउंड हवाई फायरिंग की। घटना के बाद दो युवक बाइक पर बैठकर फरार हो गए, जबकि तीसरा युवक वहां दुकान पर चाय पी रहे भाजपा नेता को पिस्तौल सटाकर उसकी बाइक पर सवार हो गया और कदमा मरीन ड्राइव चलने को कहा। वहां पहुंचकर वह बाइक से उतर गया और भाजपा नेता को भाग जाने को कहा। मामले में मछली विक्रेता सुदेव शाही के बयान पर मानगो थाना में तीन अज्ञात युवकों के खिलाफ फायरिंग की प्राथमिकी दर्ज की गई है। पुलिस ने घटनास्थल से तीन खोखा बरामद किया है। मछली विक्रेता के अनुसार फायरिंग से पहले तीनों युवकों ने गाली गलौज की और उसके कागजात व वजन करने वाली मशीन फेंक दी। घटना सुबह तकरीबन छह बजकर बीस मिनट की बताई जा रही है। पुलिस युवकों की पहचान के लिए आसपास के सीसीटीवी फुटेज को खंगाल रही है। फुटेज में युवकों के भागने की तस्वीरें कैद हैं। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल news jharkhand पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें।